आज की कहानी का शीर्शक है बलेदान पुराना जमाना था एक महान त्यागी तरुर ने अपनी घोर साधना के बाद 16 साल की आयू में भक्ती का एमे पास किया इनका नाम था उग्र तपस्वी दतात्रे उस समय अवद में राजा मूड मान धता राज्य करते थे वे काली माता के उपासक थे पुजारी उपासक और भक्त मैट्रेक बी और एमे की तरह अलग-अलग होते हैं भक्त को महात्मा भी कहते हैं एक राज सपने में राजा ने काली माता के दर्शन किये माता ने कहा बलिदान माता जी के कहने का आश्रे था अपने एंकार का बलिदान कर मेरी भक्ती प्राप्त कर परन्तु राजा उस बात को समझ नहीं पाया और उसने निश्य किया कि काली माता की मूर्ती के सामने अगर किसी आदमी की बली देगा तो यह राज का कुशल होगा परना राज का कुशल नहीं होगा राजा को भय और चिंता से रात भर नीन नहीं आई प्रातकाल मंत्री को सूचना दी कि राज भर में यह मुनादी करवा दो जो आदमी काली माता का बलिदान बनेगा उसके घरवालों को राजा एक लाख रुपे देगा इस पवित्र काम के लिए किसी नव योग को अगरसर होना चाहिए इस नोटिस को साल भर हो गया कोई नहीं आया एक दिन राजा ने फिर वही सपना देखा और वही सुना बलिदान अब की बार राजा ने एलान कराया कि अगर कोई नव्योवक अपनी जान की मित्या लालसा नहीं छोड़ सकता तो ना सही परंतु एक मानव की बली देना राजा प्रजा के हित के लिए जरूरी नजर आ रही है अगर कोई किसी बूढ़े अंधे या पागल को इस पवित्र काम के लिए राजी कर लेगा तो वह एक लाख का पुरुसकार पाएगा इस दूसरे विग्यापन को भी एक साल हो गया बहुतेरे बुढ़ों से उनके घरवालों ने कहा कि आखिर एक दो साल में स्वैम ही मर जाओगे क्यों ना घरवालों को एक लाख रुपे दे कर मरो परन्तु अपने हाथ अपनी मौत बुलाने पर कोई राजी ना हुआ एक रात राजा ने फिर वही सपना देखा और वही हुक्म सुना राजा बहुत घबराने लगा राजा ने निश्य किया कि अब वह खुद ही किसी आदमी की खोच करेगा शिकार खेलने के बहाने राजा दिन दिन और रात रात घुमने लगा सात्वें दिन एक जंगल में एक आम के व्रक्ष के नीचे राजा ने भक्त दतात्रे जी को चुपचाप बैटे देखा राजा ने सोचा जैसे भी हो इस आदमे को मना लेना चाहिए जूट बोलूँगा जालसाजी करूँगा लेकिन इस लड़के को बलेदान के लिए लेकर जरूर जाऊँगा भला राजा के लिए दफ़ा चार सो बीस थोड़े ही है मालुम होता है यह लड़का किसी बात पर माता पिता से रूट कर यहां आ बैठा है पचास रुपे मासिक की नौकरी का लो भी इसे मेरे महल तक पहुचाने का सहस रखता है सत्यूग में भी कल्यूग रहता है और कल्यूग में भी सत्यूग चारों में चारों है भक्त के पास राजा ने घोड़ा खड़ा किया और उसे बाचित शुरू करी राजा बोला तुम कहां रहते हो भक्त बोला शिव ही सब है राजा ने बोला मैं पूछता हूँ कि तुम किस गाओं में रहते हो भक्त फिर बोला महावीर सावीर महावीर है राजा बोला तुम्हारा नाम क्या है भक्त दतात्रे फिर बोले अंतिम गुरू दो हैं एक कच्चा बाबा एक सच्चा बाबा राजा बोला मैं यह पूछता हूँ कि तुम्हारा नाम क्या है भक्त फिर बोला जो सत्य होगा वही सुन्दर होगा और वही शिव होगा राजा सोचने लगा मैं खेत की कहता हूँ और यह खलियान की मैं कानपूर जाता हूँ तो यह आगरा जाता है वजह क्या है यह खोबसूरत डड़का जो एक गरीव राजकुमार की तरहां बैठा है भेकी हुई बातें क्यों करता है क्या संकी है पागल तो नहीं है भैसे भेद खुलता है राजा बोला तुम चोरी करके भागे हो मैं भक्त बोला नेम का राजा राम चंद्र प्रेम का राजा क्रिशन चंद्र राजा बोला मेरे पास तुम्हारा वारंट है भक्त बोला शिव ही सब है राजा बोला चुप चाप रहो बदमाश भक्त बोला माया बन रही है परमात्मा और परमात्मा बन रहा है जीवात्मा अब कैसे कल्यान होगा इतना कहकर वे फूट फूट कर रोने लगा उसके नैनों में से मूती की मालाओं की तरह आसू टपकने लगे राजा ने निश्य किया कि यह लड़का पागल है गोडे से उतरा राजा ने उस लड़के को अपने पीछे बिठाया और महल की रहाली राजधानी के बहार फूर्व में काली माता के मंदिर के पास आज भारी भीड हो रही है चार पंडित प्रातहकाल से हवन कर रहे है दोपहर को एक बजे एक सुन्दर लड़के का बलिदान होगा लड़के लड़की नर नारी सभी आ रहे हैं पुलिस सबको गोल चकर में बढ़ा रही है पुलिस कहती थी शोर मत करो राजा साहा पधा रहे है ठीक बारा बजे एक बंद पालकी आई हाथ में नंगी तलवार लिए राजा साहा उत्रे हाथ पैर बंधा एक लड़का भी पालकी से उत्रा दोनों आकर हवन के पास काली माता के मंदर के सामने खड़े हो गए लोगों ने उन दोनों को देखा मास्टर धत्तात्रे को देख सभी चकित और सम्मोहित हो गए ब्रह्मा विश्णु और शंकर तीनों के आशिरवात से भक्त जी का जन्म हुआ था माताएं कहने लगी अगर मेरा बच्चा होता तो राजा की दाड़ी में दिया सलाई लगा देती हाई बेचारे की मा मर गई पिताओं ने कहा अगर मेरा पुत्र होता तो चाहें मेरा तन बदन तोले तोले उड़ जाता लेकिन जीते जी इस पर आँच ना आने देता रमणियों ने कहा कितना मनुरंजक पती होता जब पूर्णा होती तक घंटी बजी तब एक बजा राजा ने तीखे स्वर में भक्त से कहा कुछ खाओगे भक्त बोला अज्यान को खाओगा राजा बोला कुछ पीओगे भक्त बोला दोयत को पी लूँगा राजा बोला किसी को देखोगे भक्त बोला सबको देखूँगा राजा बोला किसी से कुछ कहोगे भक्त बोला शिव से कहूँगा कि तू ही सब है राजा बोला मैं कौन भक्त बोला सत्यम शिवम सुन्दरम राजा बोला तू कौन भक्त बोला सत्यम शिवम सुन्दरम राजा तलवार दिखला कर यह क्या है भक्त बोला सत्यम शिवम सुन्दरम राजा काली की मूर्ती के सामने इशारा करकर बोला यह कौन है भक्त बोला सत्यम शिवम सुन्दरम राजा बोला तुम्हारा बलिदान दिया जाएगा भक्त बोला सत्यम शिवम सुन्दरम राजा तलवार उठाकर जै काली पबलिक में हाहाकार मच गया कोई रोने लगा कोई भागने लगा कोई आखें बंद करकर बैठ गया को गाली देने लगे यह क्या राजा और भक्त के बीच स्वयम काली माता प्रकट हो गई मारे भय के राजा की तल्वार जमीन पर गिर पड़ी देवी बोली क्यों मूर्क यह क्या कर रहा था राजा बोला माता जी आग्या का पालन जैसे हो सका यही पागल लड़का तीन साल की तलाश के बाद मिल सका शमा करू माता देवी बोली पागल लड़का राजा बोला जी हाँ देवी बोली कौन है पागल राजा बोला यह लड़का देवी बोली यह पागल है या तू पागल है राजा बोला मा मैं समझा नहीं देवी बोली परमात्मा रूपी बाशाह के ये एक शहजादे हैं इन्हें बचाने के लिए मुझे बड़ी दूर से आना पड़ा, अरे मूर्क, प्रथम यह बता कि मैंने तुझ से एहंकार का बलिदान चाहा था या किसी मेरे बच्चे को अकारण मार डालने को कहा था, राजा बुला, समझा नहीं मा, देवी बोली, और मारने के लिए मिला व उठा सके, यदि मैं ना आती और तू तलवार चला देता, तो यह तलवार तेरा ही मस्तिक्ष काट डालती मूर्क, राजा अवाग था, वो समझ नहीं पा रहा था, देवी फिर बोली, राजा तू नहीं पहचानता कि यही माहत्मा दक्तात्रे हैं, जिनको भगवान और देवन का संचालन करना, राजा भक्त के चरण पकड़ के बोला, शमा करो शमानिधान, देवी अंतरधान हो गई, अमेर को उठा कर फकीर से चाती से लगा लिया, पहले तो प्रजा दुख के आंसू बहा रही थी, अब वह सुख के आंसू बहाने लगी,